मुझकार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिकेट एंगल पे मैं हूँ आपका दोस्त शुभम मिश्रा तो एशिया कप 2022 के सुपर 4 स्टेज का मैश नंबर 4 खेल गया तक कल पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में और इस बेहदी रोमान्चक मु क्या इंडियन टीम अभी भी एशिया कप 2022 के फाइनल के लिए क्वालिफाय कर सकती है वहीं पर एशिया कप 2022 का नया पॉइंट स्टेबिल कैसा नजर आ रहा है यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है इसलिए दोस्तों ये वीडियो होने वाली आप सब के लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे बस इतनी सी रिक्वेस्ट है के अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आउन करते ताकि आपको क्रिकेट और IPL से जुड़ी ऐसी जिस खेलें और दोनों मुकाबलों में शांदार जीत हासल करिए टोटल इनके पास 4 पॉइंट से बहीं पर जो इनका net run rate है वो प्लस में चल रहा है 0.351 और शिलंका की टीम एशिया कप 2022 के फाइनल में कौलिफाई करने वाली पहली टीम बनी थी इनका आखरी मुकाबला के खिलाफ होना है और अगर उस मैच में शिलंका की टीम पाकिस्तान को भी हरा देती है तो ये पॉइंट सेबिल पे नंबर एक पर फिनिश करेंगे इसके इलावा दोस्तों एक और टीम जिसने एशिया कप 2022 के फाइनल में ओफिशिली कौलिफाई कर लिया है वो है पाकिस् पाकिस्तान की टीम दोस्तों अभी एक मुकाबला शिलंका के खिलना बाकी है और अगर उस मैच में पाकिस्तान की टीम ने शिलंका को हरा दिया तो दोस्तों पाकिस्तान की टीम पे नंबर एक पर फिनिश करेंगे इसके बाद दोस्तों अब बात कर लिते हैं उन टीमों की जो की Asia Cup 2022 के final की दोड़ से पूरी तरीके से बाहर हो चुकी है तो इसमें से पहला नाम निकल कर आता है Indian team का जो की points table पे number 3 पर है इंडिया ने super 4 stage में अभी तक 2 matches खेले और दोनों मुकाबलों में शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा है पहले मुकाबले में पाकिस्तान के हाथो 5 विगेट की हार जेलनी पड़ी वहीं पर दूसरे मुकाबले में शुलंका के हाथो 6 विगेट की हार का सामना करना पड़ा था टोटल इनके पास 0 points है वहीं पर जो इनका net rate है वो माइनस में चल रहा है 0.125 और इंडियन टीम को सुपर 4 स्टेज में अपना आखरी मुकाबला अफगानिस्तान के खेलना है अगर अफगानिस्तान के खिलाफ इंडियन टीम बड़े margin से भी जीत हासल करती है उसके बावजूद इनके पास सिफ 2 points ही हो पाएंगे और 2 points के साथ ये Asia Cup 2022 के final में qualify नहीं कर परे इन्होंने भी सुपर 4 स्टेज में अभी तक 2 matches खेले और 2-0 मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है पहले match में शिलंका के खिलाफ हाल जहन नी पड़ी थी वहीं पर दूसरे मुकाबले में पाकिस्तान के खिलाफ भी हार का सामना करना पड़ा था टोटल इनके प अवजूद अफगानिस्तान की टीम फाइनल में कौलिफाइन नहीं कर पाएगी क्योंकि उनके पास सिफ दो पॉइंट्स ही रहेंगे हला कि दोस्तो अगर अफगानिस्तान की टीम ये मुकाबला भी हार जाती है तो ये पॉइंट्स टेबिल पे नंबर 4 पर ही फिनिश करे जब कि इंडिया और अफगानिस्तान की टीम एशिया कब 2022 के फाइनल की दोड़ से पूरी तरीके से बाहर हो चुकी है तो ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है कि एशिया कब 2022 का खिताब कौन सी टीम जीतेगी शिलंका या फिर पाकिस्तान आप अपनी राय कमेंड बॉ का लिंक आपको वीडियो के दिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा सो फ्रेंड्स मिलते हैं आप से किसी नई और इंट्रेस्टिंग वीडियो में तिल देन टेक कियर स्टे सेफ और गुडबाए